नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने के लिए आए हैं Terracotta Jali के बारे में। वीडियो पे इससे पहले शुरू करूं उससे पहले जान लेते हैं कि आप Front Elevation में नॉर्मली क्या क्या लगा सकते हो। नॉर्मली जो है आजकल के टाइम पे मैंने देखा है बहुत लोग पत्थर लगाते हैं, बहुत लोग यहाँ पे टाइल लगाते हैं और भी बहुत सारे मटेरियल्स हैं, जिसमें से एक होता है Terracotta Jali. Terracotta Jali आजकल के टाइम पे बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है घर में। इसको आप Front Elevation में लगा सकते हो, इसको आप बालकनी में लगा सकते हो, इसको आप ऑफिस में लगा सकते हो, इसको पार्टीशन वॉल में लगा सकते हो। इन सभी जगहों पे Terracotta Jali जो है आप लगा सकते हो। अब दोस्तों आज की वीडियो में हम बात क्या करने के लिए आए हैं कि Terracotta Jali के फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या हैं, कितने का आता है, इसकी लंबाई चौड़ाई कितने के मिलती है। जब दिखता है इतना खूबसूरत तो ये लगने में बहुत ज़्यादा महंगा हो सकता है, क्योंकि बहुत लोगों को लगता है कि जो खूबसूरत दिखने वाली चीज़ है वो उसमें बहुत ज़्यादा पैसे लग जाएंगे। तो इसके सब कुछ को डिस्कस करके हम आज की वीडियो में बताने आए हैं। तो फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली बात कि आपका जो ये Terracotta Jali है ये आपका बनता किस चीज़ से है। ये दोस्तों नॉर्मली बनता है नेचुरल क्ले से, मतलब मिट्टी से बनता है दोस्तों। अब नेचुरल क्ले से बनता है और साथ में ये बनता कैसे कि मोल्डिंग में नेचुरल क्ले को डाल करके 50 डिग्री टेम्परेचर में लंबे टाइम तक इसको पकाया जाता है और जब ये पक जाता है तब ये आपको आपको बेचा जाता है। तो ऐसे में नेचुरल क्ले से बनता है और जिस कारण से ये आपके घर के लिए, आपके लिए बिल्कुल भी हानिकारक नहीं है, आपके लाइफ के लिए बिल्कुल भी हानिकारक नहीं है। इसको नॉर्मली आप घर में कहीं भी यूज़ कर सकते हो आप। तो ये बहुत अच्छी बात हो गई। अब इसका साइज़ क्या आता है? इसका साइज़ दोस्तों आठ इंची बाई आठ इंची, दस इंची बाई दस इंची या बारह इंची बाई बारह इंची तक में आता है। तो ये इसके नॉर्मल साइजेस हो गए। अब इसकी चौड़ाई जो है, ये चौड़ाई इसकी कितनी चौड़ाई में कितनी मोटाई में आता है, तो इसकी चौड़ाई जो है दोस्तों नॉर्मली जो है, है ये आपका ढाई इंची से शुरू होकर के ये चार इंच तक जाता है। जब भी आप एक लंबे पार्टीशन वॉल ले रहे हो, लंबा चौड़ा ले रहे हो, तो ऐसे में आप मैक्सिमम कोशिश करो कि कम से कम आप चार इंची चौड़ाई वाला ही आप जो है Terracotta Jali आप यूज़ करो। आप दोस्तों बहुत से लोग इसमें पूछते हैं कि इसमें कलर कौन-कौन से आते हैं। नॉर्मली जो है इसमें कलर तो कई हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला है इसमें रेड कलर, जो ब्रिक कलर होता है उसी टाइप का, ये इसी की यही कलर इसकी शान है दोस्तों। अब इसी कलर में आप नॉर्मली इसको लगवा करके भी अपना कलर चेंज कर सकते हैं। नॉर्मली आप चाहते हो कि कोई दूसरा कलर करवा लूँ तो इसमें आप कलर कर सकते हो, पेंट कर सकते हो। अब ये बात हो गई। अब इसमें ये हो जाता है कि ये इसमें शेप साइज़ कौन कौन सा आता है। सबसे सबसे ज़्यादा फेमस और शेप एंड साइज़ है। अब वैसे तो बहुत सारे शेप एंड साइज़ के आते हैं, तो उसमें सबसे ज़्यादा फेमस जो है डायमंड, ओपल, रूबल, ये सारे फेमस हैं। और इसमें से एक और आता है जिसका नाम है कैंप। ये कैंप वाला और भी ज़्यादा फेमस है। ये अगर आपको प्राइवेसी चाहिए, मान लीजिए कि एक पार्टीशन वॉल से दूसरे पार्टीशन वॉल की तरफ जल्दी ना दिखाई दे, जब तक कोई ज़बरदस्ती नहीं देखता है तब तक आपका ना दिखाई दे। अब पर वेंटिलेशन पूरी होनी चाहिए, वेंटिलेशन जो है इधर उधर की हवा पूरी होनी चाहिए। तो यहाँ पे ऐसे में कैंप का यूज़ किया जाता है। कैंप जो है कैंप जो Terracotta Jali है इसमें आपको एक पार से दूसरे पार जल्दी नहीं दिखाई देगा, मगर वेंटिलेशन उतनी ही अच्छी बनी रहेगी। तो कैंप शेप में जो आता है इसको भी आप यूज़ करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे शेप पता लग गया आपको, साइज़ पता लग गया आपको, ये किस साइज़ में आता है, ये सब कुछ पता लग गया। इसका वेट जो है इसका एक Terracotta Jali का ढाई के जी से शुरू होकर के साढ़े तीन के जी तक में होता है, चार के जी तक में भी जाता है। तो ये आपको इसके साइज़ शेप सब कुछ पता लग गया। अब बात कर लेते हैं एडवांटेज की। दोस्तों सबसे पहला और सबसे बड़ा जो इसका एडवांटेज है, ये एडवांटेज है कि ये दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है, इतना अच्छा लगता है, ये क्लासिक लुक देता है, बहुत ज़बरदस्त लुक देता है। उसके बाद ये साथ में जो ये नेचुरल क्ले से बना है, इस कारण से ये हमारे घर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो जाता है, जिसमें कि हमारे हमको कुछ नुकसान नहीं पहुंचाता है। साथ में ये टेम्परेचर भी कंट्रोल करता है आपके घर को घर को मतलब कि अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, अगर आपने इसको लगा रखा है तो वेंटिलेशन अच्छे होने के कारण आपके घर में गर्मी नहीं बनेगी। और साथ में ये वाटर रेजिस्टेंट भी है और इसका लाइफ भी दोस्तों बहुत ज़्यादा अच्छा है। मतलब ये ऐसा नहीं कह सकते कि ये कुछ टाइम के बाद आपका ख़राब हो जाएगा। बहुत लोगों की यही सोच होती है कि ये आपका कुछ टाइम बाद ख़राब हो जाएगा, टूट जाएगा। नहीं दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही लंबे टाइम तक चलता है, तो इस कारण से इसकी लाइफ भी है जो वो बहुत ही ज़्यादा है। अब यहाँ पे बात कर बात कर लेते हैं कि इसका डिसएडवांटेज क्या है। इसका डिसएडवांटेज सबसे ज़्यादा यही है कि जब इसको आप लगवाते हो तो आपको एक स्किल्ड लेबर चाहिए, मतलब कि उस लेबर को अच्छी तरह से इस Terracotta Jali लगाना आना चाहिए। अगर नहीं आता है तो ऐसे में आपका वो नुकसान कर देगा और ऐसे में आपका लगाने के टाइम पे बहुत भारी नुकसान हो जाएगा, क्योंकि इसका जो इसके पीस है, एक एक पीस बहुत काफ़ी कॉस्टली होते हैं। तो इसलिए सर Terracotta Jali का जो आपका पीस है वो बहुत ही महंगा होने के कारण आपको स्किल्ड लेबर होता है। नॉर्मली जो होता है, आप ये इसके लेबर जो है, जो कंपनी आपको प्रोवाइड करती है है Terracotta Jali का ये, तो वो ही आपको लेबर भी प्रोवाइड कर देती है। तो ऐसे में आप उन लेबर्स का भी यूज़ कर सकते हो। और साथ में दूसरा डिसएडवांटेज में ये हो जाता है कि इसमें आपका बहुत ज़्यादा गंदा जो डस्ट है वो आपका बैठ सकता है, इसका शेप और साइज जैसा होने के कारण। तो आपको कंटिन्यू इसको साफ़ कर, करते रहना पड़ेगा, मेंटेन करना पड़ेगा, आपको धोना पड़ेगा। मतलब ये आपका मेंटेनेंस आपके हाथ में है। मेंटेनेंस आप जितना करोगे उतना अच्छा, उतना लुक आपका घर का अच्छा रहेगा। तो और बाकी अब बात आ जाती है कि इसका रेट क्या है। अब दोस्तों ये पीस के हिसाब से मिलता है, ये आपका अस्सी रुपये से शुरू होकर के दो सौ रुपये तक में जाता है एक पीस का। अब इसमें जितना अच्छा जितना अच्छा लुक होगा, जितनी चौड़ाई होगी, कंपनी किस कंपनी से ले रहे हो, इसलिए रेट जो है बहुत वेरी करते हैं। किस कंपनी से ले रहे हो, क्या रेट पड़ रहा है आपको, तो ये सब कुछ वेरी करता है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है जिसमें कि आप Terracotta Jali अपने घर में अगर लगा रहे हो तो ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पर देख पर दोस्तों इसको लगा करके आप देख सकते हो कि आपके घर के लुक जो है बहुत शानदार आता है, देखने में बहुत अच्छा लगता है। खासकर बहुत ज़्यादा लोग इसको Front Elevation में यूज़ कर रहे हैं, आप भी इसको यूज़ कर सकते हो, जिसमें कि ये Front Elevation में लगा करके अपने घर को एक शानदार लुक दे सकते हो। तो ये एक छोटी सी वीडियो है, आपको कैसी लगी मुझे लाइक करके बताएं दोस्तों, कमेंट करके बताएं दोस्तों कैसी लगी। कुछ क्वेश्चन है तो वो पूछें।
मैं कोई Terracotta Jali बेचने वाला नहीं हूँ। मैंने एक छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाई है, अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें और दोस्तों किसी के लिए इन्फॉर्मेटिव है तो उसको शेयर ज़रूर करें। यही सब चीज़ हमें मोटिवेट करता है। जितने ज़्यादा आप लाइक करते हो, शेयर करते हो, कमेंट करते हो, मोटिवेट करता है और एक अच्छी वीडियो बनाना है। तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत। जल्दी ही मिलते हैं एक और इससे भी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।